Hey guys, welcome back to my channel. मैं JINA MAHAPATRA. सो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया ग्रेवी से भरी anda curry लेकर आ गई। सो फ्रेंड्स, इस तरीके का anda curry आप घर पर ही बहुत ही आसान तरीके से कम समय में बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से एक बार अगर egg curry anda curry को बना लेंगे तो बार बार आपको इसी तरीके से बनाकर खाने का बहुत ज़्यादा मन करेगा। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, इस रेसिपी वीडियो को स्किप मत करिए, पूरा देखिए। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब बटन के पास बेल आइकन बटन है, उसे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। प्लीज़ फ्रेंड्स, मुझे सपोर्ट करिए। वीडियो पूरा देखने के बाद अच्छा लगता है तो लाइक करें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिए पांच छोटे छोटे आलू। तो मैं ऊपर से लंबा लंबा आलू को कट कर रही हूँ। तो दो ही पीस करने हैं आलू के। तो इस तरीके से आप काट ले, बहुत ही जल्दी से आलू कट जाएगा। बहुत ही टेस्टी anda curry है फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। तो इस तरीके से मैंने आलू को कट कर लिया है। अब मैंने कुकर ले लिया है। कुकर में हम बनाने वाले हैं आज anda curry. तो यहाँ पर मैंने ऑयल डाल दिया। तो सबसे पहले हम आलू को फ्राई करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप आलू को फ्राई करना नहीं चाहते तो अंडा के साथ आलू को बिना छीले आप बॉईल भी कर सकते हैं, पर फ्राई करने से फ्रेंड्स आलू का स्वाद अलग ही लगता है, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पर स्वाद के अनुसार मैंने नमक डाल दिया। अब हम मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। मिक्स करके हम ढक देंगे, जिससे कि आलू अच्छी तरीके से फ्राई भी हो जाएंगे, थोड़े से पक भी जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने पकने के लिए रख दिया है। अब यहाँ पर मैंने टमाटर ले लिया है। टमाटर को मैंने बड़ा ही कट किया है। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा खड़ा धनिया, दालचीनी ले ली है, चार पांच गार्लिक ले लिया, अदरक ले लिया है चार टुकड़े, एक प्याज ले लिया है। तो सभी को हमें पीसना है, कुछ भी कट करके नहीं डालना है। तो सभी को हम ग्राइंड करके डालेंगे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आलू थोड़े से फ्राई हो चुके हैं, तो बीच बीच में हमें आलू को चला लेना है। अब फ्रेंड्स, मैं ढक नहीं रही हूँ, ऐसे ही पका रही हूँ। तो अभी मैं डाल रही हूँ टमाटर। ग्राइंड करने के लिए हमें सारी चीज़ें डाल लेनी है। तो यहाँ पर मैं सारी चीज़ें डाल रही हूँ। सो फ्रेंड्स, पानी डालकर थोड़ा सा हमें प्लेन ग्राइंड कर लेना है। सो फ्रेंड्स, क्वांटिटी के हिसाब से ही मैंने सारी चीज़ें ली हैं। अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा मसाला लगे तो मसाला आप कम कर लें। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ गार्लिक।
अब फ्रेंड्स एक चम्मच मैंने जीरा ले लिया है। जीरा से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट बनता है, मसाला भी बहुत ही अच्छी तरीके से रेडी होता है। तो इस तरीके से आप मसाला को एक बार रेडी करिए, बनाइए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगता है anda curry. चलिए अब हम पीस लेते हैं।
सो फ्रेंड्स, मसाला अच्छी तरीके से पिस चुका है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से आपको पूरा प्लेन पीस लेना है फ्रेंड्स। बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरीके से anda curry बनाएंगे तो बार बार आपका खाने का मन करेगा। तो यहाँ पर आलू अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। फ्रेंड्स, आलू को आप फ्राई करके बनाएंगे तो anda curry का टेस्ट अलग होगा और बहुत ही बढ़िया आलू लगते हैं anda curry में। तो फ्रेंड्स, एक बार इस तरीके से फ्राई करके आलू भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं।
तो यहाँ पर मैंने कुकर में पानी ले लिया है। सो फ्रेंड्स, कुकर में मैं आपको इसलिए बता रही हूँ anda curry बनाना क्योंकि इसमें जल्दी बन भी जाता है और बहुत ही आसान तरीके से रेडी हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। तो बॉईल करने के लिए थोड़ा सा मैंने नमक डाला है। अब ढककर हमें दो सीटी लगानी है। सो फ्रेंड्स, जल्दी से अंडा अंडा पक जाएगा, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे बनाना। सो फ्रेंड्स, मैं आपको कुछ भी चीज़ स्किप करके नहीं दिखा रही हूँ, जैसा मैं बना रही हूँ वैसा ही दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर एक अंडा फूट गया है बॉयल होते टाइम, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं उसमें से वैसे भी दो अंडा निकालने वाली हूँ मिष्टी के लिए। चलिए फ्रेंड्स, अंडा को हम छील लेते हैं। फ्रेंड्स, अंडा का छीलने का बहुत ही अच्छा तरीका है। फ्रेंड्स, मैंने छीलने का भी वीडियो बनाया था, बट फ्रेंड्स मेरे फ़ोन का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, वीडियो पता नहीं बन नहीं रही है, डिलीट हो जा रही है। तो फ्रेंड्स, आप अंडे अंडा अगर गर्म है तो अंडे को पानी के सामने ले जाकर थोड़ा सा इस तरीके से हाथ दोनों हाथ से रोल कर कर छीले तो बहुत जल्दी तरीके से अंडा छिल जाता है। तो यहाँ पर एक मैंने कुकर ले लिया है, इसमें मैंने तेल डाल दिया है। क्वांटिटी के हिसाब से ही हमें तेल डालना है। अब फ्रेंड्स, हमें कुछ भी नहीं डालना है, जो हमने मसाला पीसा था वही मसाला मैं डाल रही हूँ। सो फ्रेंड्स, मैंने पूरा मसाला नहीं डाला है, थोड़ा सा मसाला मैंने रख दिया है। क्वांटिटी के हिसाब से ही हमें मसाले को डालना है। तो अब हम हमें मसाले को अच्छी तरीके से फ्राई करना है। फिर उसके बाद हमें क्या डालना है मैं आपको आगे बताती हूँ। स्वाद के अनुसार मैंने नमक डाल दिया। यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर, गरम मसाला, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ले लिया है। अब मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। बहुत ही क्विक रेसिपी है फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी से बहुत ही बढ़िया मसालेदार anda curry बनकर रेडी हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने रेड चिली पाउडर डाल दिया, गरम मसाला डाल दिया आधा चम्मच। तो फ्रेंड्स, तीखा आप जितना खाते हैं उसके हिसाब से ही डालें। अब यहाँ पर मैं मिक्स कर रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको लगे मसाला सूख रहा है, तेल कम डला है इसलिए सूख रहा है, तो आप पानी डाल दें, क्योंकि ज़्यादा ऑयली हमें नहीं बनाना है। तो मैंने अभी यहाँ पर पानी डालना है, यहाँ पर मैं पानी डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, पानी मैंने थोड़ा सा डाला है। अब फ्रेंड्स, हम अंडा को थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चम्मच से थोड़ा सा छेद कर लिया था, तो इस तरीके से छेद कर लिया जिससे कि अंडा फटेगा नहीं। फ्रेंड्स, अब यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है, तो इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ। सो फ्रेंड्स, अंडे में होल इसलिए करते हैं क्योंकि वो फटेगा नहीं, फटने से फ्रेंड्स चोट भी लग सकती है, इसलिए आप अंडे में पहले होल कर लें, फिर उसके बाद फ्राई करें। बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा। तो हमें पूरा ब्राउन करके ही उसे फ्राई करना है। सो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी तरीके से जल्दी से अंडे फ्राई हो जाएंगे। यहाँ पर मिष्टी सोकर उठ चुकी है, तो अभी मैंने उसको गोद में ले लिया है। मेरी हालत बहुत ख़राब हो गई, बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो अभी मैं अंडे को पलट रही हूँ। तो इस तरीके से पलट ले, बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई कर ले। फ्राई करे हुए अंडा बहुत ही बढ़िया बनकर रेडी हो जाएंगे। यहाँ पर मसाला मसाला भी रेडी हो चुका है। सो फ्रेंड्स, मसाले में से तेल निकल जाए, फिर उसके बाद आलू और अंडे को डाल दें। फ्रेंड्स, मेरी फ़ोन की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए थोड़ी थोड़ी चीज़ें स्किप हो रही है, बट मैं आपको पूरा दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। तो अभी मैंने डाल दिया है मसाले में अंडे को।
और आलू को। सो फ्रेंड्स, हम कुकर में बना रहे हैं इसलिए साइड साइड में मसाले लग जा रहे हैं, बट मैं बाद में उसको निकाल दूंगी, माने ठीक कर दूंगी चम्मच से। तो यहाँ पर मैं मिक्स कर रही हूँ, मैंने पानी डाल दिया। फ्रेंड्स, क्वांटिटी के हिसाब से ही हमें पानी डालनी है। सो फ्रेंड्स, ये वाली रेसिपी बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। सो फ्रेंड्स, मसाले में अंडा डालने के थोड़ी देर बाद पानी डालें, जिससे कि मसाला अच्छी तरीके से अंडा को पकड़ ले। तो यहाँ पर anda curry बनकर रेडी हो चुकी है। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनी थी। तो मैंने तो नहीं खाया क्योंकि मैं नहीं खाती हूँ, सोना ने खाया, उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से अगर anda curry बनाएंगे तो बहुत ही जल्दी खा लेंगे, बहुत ही जल्दी चट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ग्रेवी कितनी अच्छी बनी है, बहुत ही मसालेदार बनी है। आलू भी बहुत ही अच्छी तरीके से पके हैं जो कि हमने फ्राई किए थे, बिल्कुल भी नहीं टूटे हैं। यहाँ पर देखिए अंडा कितनी अच्छी तरीके से बना है, देखने में कितना बढ़िया लग रहा है।
I hope कि फ्रेंड्स आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो like, comment, share and subscribe करिए। टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। अब मैं आपसे लूँगी नेक्स्ट वीडियो में।